वेल्टम बैक यो और चैनल यूविज फिजिक्स विटा आज फिर से क्लास 11 के नगे कोशन के साथ आप लोगों के बीच में आए आज का जो कोशन होने वाला है वो सेंटर ओव मास का कोशन होने वाला है कोशन क्या है बिटा जो चार फूर पार्टिकल्स ओफ बासिस एम टू पैलेलोग्राम जो है उसके सारी साइड कितनी है ए ए अट वन ऑ व्फ दा एंगल बिट्वीन टू एजसेंट साइड इस टिए डिगरी दू एजसेंट गून है यह क्षिए यह एक साइड हो गई और यह दूसरी साइड हो गई तो यह पैलेलोग्राम हो गया इनके बीच मै पॉरेजन के ऊपर है एम मास रख दिया और पे एकसी पर रखा हूआ है अपने को निकालना का है The Center of Mass Of The Arrangement यानि कि Center of Mass Arrangement का कहा होगा यह 2M हो गया और यह अपने पास 3M हो गया पिटे तो Center of Mass निकालने के लिए अपने पास formula है XCM और YCM अपने निकाल सकते हैं दो यह Axis में काम करा है ZCM तो 0 होगा XCM और YCM का formula क्या होता है अपने को सभी को पता है क्या Sir M1 X1 Plus M2 X2 Plus M3 X3 Plus M4 X4 Dividing by M1 Sorry Dividing by M1 Plus M2 Plus M3 M4 मैंने 4 E क्यों लिए 4 E क्यों लिए क्योंकि सब्सक्राइब यहां पर 4 E कोडिनेट आने वाले इस वाले का कोडिनेट क्या है 0 0 Side कितनी है A Total Side A तो इसका कोडिनेट किना हो जागा Y axis में 0 क्या होगा A 0 यहां पर नहीं पता यहां पर नहीं पता यह परपेंडिकूलर यह बेश और यह हईपट्neos तो बेटा बेश अपनेट री पर नहीं बेश अपने कि आने होगोई कोनसे थीटा जागा कौश थीटा इसका मतलब हाईपने पास A है तो यह वाला यहां से याद के distance कितनी हो गई, यह वाली distance, यह हो गई अपने पास, hypertext A, तो A cos 60 degree, ऐसे यह वाला, यह perpendicular upon में hypertext, तो यह क्या हो जागा, A sin 60 degree, ओके, तो इसके coordinate क्या हो गए, इसके coordinate हो गए, x-axis में, A cos 60 degree, और बेटा y-axis में, A sin 60 degree, पहली अपने को पताईए, value put कर देंगे, ओके, यह लिए कि अपने पास इनका कोई points नाम दे दो, यह A point हो गया, यह B point हो गया, यह C point हो गया, और यह D point हो गया, अपने पास C point के coordinate आगे, A cos 60, A sin 60, ऐसे D point के coordinate और निकाल लो, D point के coordinate और निकालो, बताओ शाबस, देखो, यहां से यहां तक A है, A के अंदर यह वाली चीज़ है, तो यह angle भी 60 degree है, sides अपने को पता है, यह वाली कि नहीं थी, A cos 60 degree, और उपर वाला यह कितना है, A sin 60 degree, तो बेटा यह क्यों हो गया, A, यहां से यहां तक है, distance A, plus this, इसका coordinate X axis में क्या हैगा, A plus A cos 60 degree, क्या हैगा, यहां पर इसका coordinate क्या हैगा, A plus A cos 60 degree, उपर, A sin 60 degree, अब आपको coordinates A, B, C, इनका मास पता है, coordinate पता है, हम लोग value पूट कर सकते हैं, मास M, 4M, 3M, 12, coordinates 0, 0, A, 0, यहां पर, A plus A cos 60 degree, पलस, sorry, comma A sin 60 degree, यहां पर, C point पर, A cos 60 degree, A sin 60 degree, हो गया, बस, कुछ भी नहीं है, निकालो, A point के coordinates देखो, मैं यहां पर लिख रहा हूं, A point के coordinates, A point का मास कितना है, M, coordinate कितना है, 00, B point का मास कितना है, 4M, coordinate कितना है, A, 0, C point का मास कितना है, 2M, coordinate कितना है, निकालने पड़ेंगे, sir, A cos 60, A sin 60, cos 60 का मनलब, A cos 60, cos 60 कितना होदा, 1 by 2, okay, और Y axis में किना सब्सक्राइब कोडिनेट इसका कोडिनेट का गोडिनेट यह लिखा हुआ A plus A plus A by 2 इसका लो 3 A by 2 किना आया 3 A by 2 X axis में और Y axis में root 3 A by 2 क्योंकि sin 60 की वाली पता ही है सबका mass, सबका coordinate, सब कुछ पता चल गया चलो निकालते हैं X axis का XCM XCM, M1, M into में first X1 0 plus M2 4M ऐसे करोगे तो कोशिन कभी गलत नहीं हो सकता into में A plus 2M into A by 2 plus 3M into 3A by 2 dividing by M1 plus M2 plus M3 4 plus 2 plus 3 plus 1 10M तो क्या है चलों गटा XCM good 0, खतम 4 AM plus खतम AM plus 9 AM dividing by 2 dividing by 10 सबका 10M M तो कोवन आएगा, खतम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है XCM कितना आगा है बिटा तो को सबको add करें, यह 8 plus 2 plus 7 plus 9 8M AM plus 2 AM plus 9 AM dividing by 20M क्योंकि 2 नीचे आएगा, यह से मुझे आगा, तो कितना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 10, 19, कितना हो जाएगा, 19 AM, dividing by 20M, M से M, खतम, yes sir, so XCM कितना हो जाएगा, बच्चो मेरे, बता हो, 19, कितना हैगा, 9, 0.95, नहीं, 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 पॉइंट ले लिएगा, ओके, 9.5, dividing by 10, तो जीरो, 0.95, 0.95 क्या, A, 0.95 A, किसका coordinate आगया, XCM, ऐसे YCM भी निकाल लो, YCM, इदर निकालते हैं, YCM, सर, YCM के लिए देखो, फर्स्ट वाला, YCM, देखो, coordinate Y वाले लेंगे, सारे Y1, Y2, Y3, और यह Y4, चलो, निकालो, सब coordinate अपने को बताईए, M, M into में, फर्स्ट वाला मास into में, coordinate 0, प्लास, सेकेंड वाला मास, 4M into में, 0, ओके, बहुत सिंपल हो गए है तो, प्लास, 2M, into में, उसके coordinate के नहीं है, A by, A into में, root 3 by 2, ओके, प्लास, next coordinate, 3M, into में, root 3A by 2, dividing by 10M, टीक है, अच्छा, यह 2A है, M है, M, यह 2M है, 2M, है न, ओके, अलों यह तो, दोनों खतम ही हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, Y, C, M कितना आ गया, बिटा, Y, C, M आ गया, यहां से, 2, 2, अच्छा, दोनों common ही है न, तो 1 by 2, common, यानिके 1 by 20, अंदर कितना बज़ गया, 2 root और 3 root, यानिके 5, root 3, 3, A, M 5 बन जा 5, 5, 4 जा, और यह M भी था, इसके साथ, M से M भी खतम हो गया, तो Y, C, M कितना आ गया, बच्छों, कितना आ गया, root 3 by 4 A, Y, C, M आ गया, root 3 by 4 A, और X, C, M कितना आएगा, X, C, M, आएगा, 0.95 A, बेटा, इसके बेटा, इसके बेटा, इसके बेटा, आर इसके बेटा, अपन पोजिशन, क्या हो जाएगा, 0.95 A i cap plus root 3 by 4 A j cap this is the final position of the center of mass these are the coordinate and this is the final position ठीक है अच्छा question था थोड़ा से lengthy हो गया लेकिन अपन step by step इस question को समझेंगे ठीक है बटा थेंक यू channel को like करें, share करें और video को जादा शेज़ादा share करें और subscribe भी करें चैनल को thank you, have a nice day